नमस्कार दोस्तों, आज एक मई है और आज के the Hindu में क्या और क्यों पढ़ें? 11 डेड, सबसे पहली न्यूज, 11 dead after inhaling toxic gas in Ludhiana. कभी-कभी आपने जब नालों के बगल से गुजरे होंगे आप कहीं पे शहर में, तो आपको सड़े हुए अंडे की गंध जैसी आती होगी, ठीक है। और ये सड़े हुए अंडे की गंध जैसी जो आ, मतलब गैस होती है, ये निकलता है जो, ये एकदम से आपके सर पे चढ़ जाती है और यह आधे घंटे या एक घंटे के अंदर उपचार नहीं मिला तो यह मृत्यु का कारण भी बन सकती है। और ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हमें इससे बचाव के या इस तरीके के जो खुले नाले हैं या जो सीवर हैं, इनसे निकलने वाले गैसों के निस्तारण के लिए अभी तक कोई ऐसी योजना हमारे पास नहीं है। अभी लुधियाना की बात करें, दिल्ली की बात करें, लखनऊ, कानपुर, पटना, बेंगलुरु, मतलब लगभग सभी शहर ऐसे हैं जहां पे इस तरीके की घटनाएं घट सकती हैं, लेकिन हम अवेयर नहीं हैं। और ऐसी एक घटना घटी है तो अभी हमको सोचना पड़ेगा, इससे जो गैस निकली है हाइड्रोजन सल्फाइड, इसको नियंत्रित करने के हमारे पास क्या-क्या उपाय हैं, तो आपको ध्यान से पढ़ना है। और हाइड्रोजन सल्फाइड क्या होता है, किस प्रकार नुकसान पहुंचाता है, क्या-क्या इसके उपयोग हैं, ये चीज़ें देख लेनी है। इसके बाद है prime minister mark hundred episode of Mann Ki Baat, है ना, with nostalgia. The preservation and promotion of education and culture have been an ancient tradition of the country, Prime Minister Narendra Modi said on Sunday at the hundred episode of his monthly Mann Ki Baat radio broadcast, है ना। तो जो हमारा एजुकेशन सिस्टम है, जो हमारा कल्चर है ना, उसको पुराने तरीके से किस तरीके से हम पढ़ते थे या किस तरीके से हमारा अध्ययन का वो तरीका था, उसके बारे में बात की गई है। तो आप इसे पढ़ लेंगे और इसे एक बार चाहें तो सुन भी लें, है ना। इसके बाद है happening Haryana slips as investment drop amid worries over law reserve job reserving job for local. आपने सुना होगा कि जो हरियाणा में चालीस हज़ार से कम की नौकरी वाले जो नौकरियां हैं, मतलब चालीस हज़ार से कम सैलरी वाली जो नौकरियां हैं, उनमें पचहत्तर परसेंट या अस्सी परसेंट रिजर्वेशन, पचहत्तर परसेंट रिजर्वेशन हरियाणा के लोगों को कर दिया गया था। Monthly salary up to thirty thousand, thirty thousand के नीचे। तो थर्टी थाउजेंड के नीचे की सैलरी में पचहत्तर परसेंट जब रिजर्वेशन कर दिया जाएगा तो जाहिर सी बात है कि कई कंपनियां वहां पे अपना, अपनी फैक्ट्रीज नहीं लगाएंगी, क्योंकि तीस हज़ार रुपये ठीक ठाक अमाउंट होते हैं और उसमें एक्सपर्ट भी आते हैं। तो एक्सपर्ट के लिए यदि इतने में पचहत्तर परसेंट हमें सिर्फ हरियाणा को लेना पड़ेगा, स्किल डेवलपमेंट नहीं है, स्किल्ड नहीं है, तो उस, उससे क्या होगा, कंपनियों को घाटा होगा। इसके कारण से कई कंपनियां क्या है कि ड्रॉप कर रही हैं, है ना, इन्वेस्टमेंट ड्रॉप कर रही हैं, रोक रही हैं। तो ये आपको ध्यान रखना है कि इस प्रकार के उपाय जहाँ किए जाते हैं स्थानीय लोगों की सुरक्षा के लिए, यह नुकसानदायक हो सकते हैं। जैसे मान लीजिए सौ कंपनियां आ रही थी तो सौ कंपनियों में बीस बीस लोग भी नौकरी कर रहे थे या बीस परसेंट लोग भी नौकरी कर रहे थे, तो ये ठीक ठाक अमाउंट था। अब पचहत्तर परसेंट लोगों के लिए आपने कर दिया तो सौ कंपनियों की जगह में दो कंपनियां मान ली गई, अंठानवे कंपनियां निकल गई, तो ये आपके लिए नुकसान हो जाएगा, है ना। तो इस प्रकार से हमें ये चीज़ें देखनी है। इसके बाद है grey areas in law banning sex determination, sorry, grey areas in law banning prenatal sex determination need fixing, है ना। जो प्रसव पूर्व परीक्षण करते हैं कि लड़का है या लड़की है, उसी पे हाई कोर्ट का निर्देश आया है कि ये जो आज भी बहुत धड़ल्ले से चल रहा है, इसको रोकने के लिए आ, कुछ उपाय किए जाने चाहिए। इसी पे आपको देखना है, ठीक है। तो ये आप पढ़ लेंगे। इसके बाद है पेज नंबर फोर पे copper plate, copper plates bring into focus cell Sila Bhattarika, Sila Bhattarika and her poetry. Sila Bhattarika कौन है? तो the Varaha seal of Badami Chalukyan, है ना, बादामी के चालुक्यों का वराह सील, इससे एक वो हो जाता था, तो आप इसे पढ़ लेंगे। Bhandarkar Oriental Research Institute, researcher Pune West, तो आप इसको पढ़ लेंगे। तो चालुक्य शासन से संबंधित जो चीज़ें मिली हैं या जो चीज़ें हैं उसके बारे में आप देख लेंगे, ठीक है। इसके बाद जो अगली न्यूज हमें देखनी है वो है पेज नंबर सिक्स पे। पेज नंबर सिक्स पे है India its SDG pledge goal and the strategy to apply. SDG sustainable development goal, सतत विकास लक्ष्य जो 2030 तक हमें हासिल करना है। सत्रह गोल हैं, आप इसे एसडीजी गोल्स निकालेंगे गूगल पे, और 159 सब गोल्स हैं। इन दोनों चीज़ों को आप देखेंगे, इसके लिए क्या-क्या की चीज़ें की जा रही हैं इसके बारे में बात की गई। The SDG framework set target of 231 unique indicator across 17 SDG goals related to economic development, social welfare and environmental sustainability to be met by 2030, roughly half of the। तो इसी प्रकार से 2015 में शुरू किया गया तो 2030 तक का लक्ष्य रखा गया था। इसी पे बात की गई है कि किस प्रकार से हम लक्ष्य हासिल करने की दिशा में क्या कदम उठा रहे हैं और क्या लेसन मिला हमें कोविड नाइन्टीन अप्रोच से, दस दशकीय प्लान क्या है, इसी पे पूरी बात की गई। तो आप इसे पढ़ लेंगे।
इसके बाद है trade tread a new path on that prioritise social justice, है ना, ट्रेड ए न्यू पैथ। अभी यहाँ पे है मई वन, है ना, आज मई वन है और आज मजदूर दिवस है। मजदूर दिवस, है ना, दिवस हम सामान्यतः उन लोगों के लिए मनाते हैं जो कहीं ना कहीं पिछड़े हैं या पीछे हैं, जैसे मजदूर दिवस, महिला दिवस, बाल दिवस या इस तरीके के जो कमजोर तबका है या जो कहीं पीछे छूट रहा है उसके लिए हम दिवस की बात कर रहे हैं। तो आखिर इनके लिए या इनके सशक्तिकरण के लिए ऐसा क्या किया जाए कि हमें दिवस मनाने की आवश्यकता ना पड़े। तो एक तो इनका एम्पावरमेंट, जैसे महिला सशक्तिकरण की दिशा में कई कदम उठाए गए हैं, मजदूरों के हकों के लिए एक मई को किया गया था कि आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करेंगे, इस प्रकार के कई चीज़ें उठाई जा रही हैं। इसके लिए अंतर्राष्ट्रीय संगठन इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन है, आईएलओ है, और आईएलओ के डायरेक्टर जनरल हैं गिलबर्ट एफ होंगबो, और उन्होंने ही लिखा है। तो इसको आप पढ़ेंगे कि किस प्रकार से एक नए पैथ में हम जा रहे हैं और किस प्रकार से लेबर के कल्याण के लिए कुछ कदम उठाए जाने चाहिए, क्या प्रायोरिटी है, सोशल जस्टिस क्या कैसे मिल सकता है उनको, इसी पे बात की गई है, है ना। देखो दोस्तों, एक चीज़ बता देता हूँ कि कोई भी किसी भी सशक्तिकरण में सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है एजुकेशन। आप स्किल्ड लेबर हैं तो आपको काम मिल जाता है, आप नॉन स्किल्ड हैं या अनस्किल्ड हैं तो आपको काम नहीं मिलता है, या काम मिलता भी तो आपको पैसे नहीं मिलते हैं। इसी प्रकार से जब हम एजुकेशन की बात करते हैं, जब हम एजुकेशन में आगे आते हैं तो जाहिर सी बात है कि हमारे जो सैलरी है या वेजेज है या वेतन है वो बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से शिक्षा एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। तो मेरा आज का कोट भी है कि यदि आप मजदूरों को मजबूत बनाना चाहते हैं तो उसे किताबें दें, उसे पढ़ाएँ, उसे आगे बढ़ाएँ, उसे स्किल्ड करें, है ना। तो ये चीज़ें थी और आप इसे पढ़ सकते हैं। इसके बाद है the erosion of hard won labour rights, है ना, जो लेबर राइट्स जो मिले थे उसको धीरे धीरे ख़त्म किया जा रहा है, किसके लिए, तो कंपनियों के दबाव में, है ना। तो उसी पे बात की गई है कि किस प्रकार से आठ घंटे को फिर बारह घंटे के लिए हम कानून बदल रहे हैं, तो इसी प्रकार में कैसे धीरे धीरे कम हो रहा है, इस पे बात की गई है। तो ये दोनों एक दूसरे के पूरक हैं, ये दोनों पढ़ लेंगे आप, सॉरी ये दोनों पढ़ लेंगे आप तो एक क्लियर कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा लेबर लॉ के लिए, और मजदूर दिवस या मजदूरों के अधिकारों पर एकदम से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। तो आप इसे पढ़ लें। इसके बाद है the protest against the refinery refinery project, है ना। अभी जो एक रिफाइनरी प्रोजेक्ट लगाया गया है ऑन April 25 the Maharashtra government started conducting salt reserve of Rajapur tehsil Barasu village in coastal Ratnagiri district to know if the site of suitable for the proposed multi-billion dollar Ratnagiri refinery and Petrochemicals Limited project, which is touted as the world largest single location refinery complex, है ना। तो रिफाइनरी कॉम्प्लेक्स लगा गया और इसका विरोध, है ना, प्रोटेस्ट अगेंस्ट द रिफाइनरी क्या, क्यों किया जा रहा है, किस प्रकार से किया जा रहा है। वहाँ पे सरकार या महाविकास अघाड़ी जो है, जो तीन दलों का है, एनसीपी, शिवसेना, बाला साहब ठाकरे गुट वाला और कांग्रेस के बीच में, उनमें भी दरारें फूट रही हैं। तो इसके बारे में आप यहाँ पे देखेंगे कि क्या कारण है और किस प्रकार से ये आ, सरकार के क्या कदम है और किस प्रकार से ये चीज़ें चल रही हैं, है ना। तो इसके देखेंगे। दोस्तों, यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, लाइक ज़रूर करें, कमेंट करें और यदि कोई सुझाव है तो ज़रूर दें। ठीक है, आज के लिए इतना ही, फिर कल मिलते हैं, धन्यवाद।